Snapdragon के प्रोसेसर मार्केट में सबसे बेहतरीन है, लेकिन कभी सोचा है ऐसा क्यों है? क्योंकि देखा है तो प्रोसेसर्स का एक ब्रांड नेम Snapdragon है, लेकिन एग्जैक्टली में कंपनी का नाम है Qualcomm, और Qualcomm का मतलब अगर जिन लोगों को पता नहीं तो वो है क्वालिटी कम्युनिकेशन, यानी कि mobile फोन जब से आए ना तब से Qualcomm इस फील्ड में है। जैसे की बात करें, एक जमाने में सीडीएमए टेक्नोलॉजी को लेकर लीड करते थे, उसके बाद जब थ्री टेक्नोलॉजी है तो यही लोग लेकर आए थे, यहाँ तक कि पहली बार four G enabled mobile phones भी लाए थे और फाइव जी को भी इन्होंने ही लीड किया था 2019 में, और दुनिया के पहले फाइव जी फोन के साथ भी एसोसिएटेड थे। यहाँ तक की बात करें तो आज के समय में Qualcomm जैसी कंपनी सिक्स जी पर भी काम कर रही है। और हाँ, सिक्स जी के बारे में अगर मैं आप लोगों को बात बताऊं तो ये आने वाले चार से पांच साल में Qualcomm का प्लान है कि ये लोग अपने mobile phones के अंदर ले आएंगे, यानी कि जितनी भी कंपनीज होती है सब Qualcomm के ऊपर ही रिलाई करेंगी। इवन बात करें तो एप्पल जैसी कंपनी ने भी यहाँ पे फाइव जी के लिए Qualcomm का ही सहारा लिया था, क्योंकि वो Qualcomm कंपनी का फाइव जी मॉडम उन्होंने यूज किया है अपने सभी phones के अंदर, सिवाय कि iPhone सिक्सटीन ई में, जिसके बारे में नहीं पता तो एप्पल अपना C one five G modem use करती है, जिसका मतलब यहाँ पर ये कि उसकी जो क्वालिटी है ना फाइव जी की, वो कंपेरेटिवली जो Snapdragon के जो मिड टीयर वाले फाइव जी चिपसेट्स आते हैं ना उनसे भी नीचे हो जाती है। लेकिन बात करें तो Qualcomm Snapdragon में ऐसा क्या खास है? देखो Snapdragon देखा जाए तो स्टार्टिंग तो 2007 से होती, शुरुआत में स्कॉर्पियो आर्किटेक्चर आता था, उसके बाद क्वेड आर्किटेक्चर आता था, और उसके बाद ये लोग एआरएम के आर्किटेक्चर के साथ आगे बढ़ रहे थे। लेकिन जब से इन्होंने कंपनी एक्वायर करी नूविया, तब से इनकी कहानी यहाँ पर बदलने लगी। सबसे पहले तो ये कंपनी अपना खुद का कस्टम कोर बना रही थी एआरएम के डिजाइन पे, जैसा एप्पल भी यहाँ पर करती है अपने ए सीरीज के चिपसेट के साथ। लेकिन 2024 में इन्होंने अपने चिप्स लॉन्च करना शुरू करे, जिसकी मैं बात करूं Snapdragon X Elite की। इस साल snapdragon 8 elite भी देखने को मिल रहा है आपको mobile phones में, और एलीट जहां पर आ रहा है ना तो आप समझो कि यहाँ पर जो नूविया कंपनी के जो कोर्स थे वो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं, जिसका मतलब यह कि आपको कमाल की performance with better thermal efficiency और बेटर बैटरी लाइफ देखने को मिलेगी। और हाँ, Qualcomm ने यहाँ पे पहली बार अपनी एंट्री ले ली थी पीसी मार्केट के अंदर। हालांकि इससे पहले भी Snapdragon 8CX और भी ढेर सारी चिप्स बनाई थी, लेकिन मार्केट में कभी पेनिट्रेशन नहीं कर पाई। लेकिन लास्ट ईयर से जब से Snapdragon X Elite आया और रिसेंटली Snapdragon X आ रहा है तो मार्केट में इनके लैपटॉप सब देखने को मिलने लगे। हाल ही में 65,000 में Asus का लैपटॉप आता है जिसके अंदर Snapdragon X है, और हाँ, उस लैपटॉप की बैटरी लाइफ आपकी मैकबुक एयर की बैटरी लाइफ को पीछे छोड़ रही है, है ना, काफी सही चीज। और देख के ऐसा लगता है कि माइक्रोसॉफ्ट भी इनका साथ दे रही है कि विंडोज को भी ऑप्टिमाइज कर रही है और सॉफ्टवेयर भी ऑप्टिमाइज हो रहे हैं एआरएम के डिजाइन के ऊपर। ये बहुत सही चीज है जिसपे लोग यहाँ पे फोकस कर रहे हैं। लेकिन कहानी ना यहाँ पे सब खत्म नहीं होती, यहाँ पे सिर्फ शुरू होती है। ये सारी टेक्नोलॉजीज अब धीरे धीरे mobile phones में आ रही है, और 8 एलीट तो यहाँ पे बहुत ही एक अच्छी शुरुआत है, लेकिन 7 सीरीज में भी आपको देखने को मिल सकता है। और रिसेंटली Qualcomm और गूगल ने भी पार्टनरशिप यहाँ पर करी है, जिसका मतलब आप समझते हो कि यहाँ पे ये लोग 8 इयर्स तक सॉफ्टवेयर के अपडेट प्रोवाइड कर पाएंगे। ये Android के वर्जन, कर्नल अपडेट और सिक्योरिटी पैचेस के अपडेट से होंगे, है ना, काफी सही चीज जो यहाँ पे हो रही है। और तो और ऊपर से ये लोग थर्मल एफिशिएंसी पर भी काम कर रहे हैं और जो नई फैब्रिकेशन की प्रोसेस होती है वहां पर भी। हालांकि Qualcomm Snapdragon के बारे में बात करें तो ये फैबलेस कंपनी, ये अपने चिप्स को डिजाइन करते हैं, फैब्रिकेट ये लोग यहाँ पे दूसरे से करवाते हैं। और हाँ, टी के साथ यूज करके लोग बहुत अच्छे तरीके से आगे बढ़ रहे हैं। इसके साथ ही बात करें तो ऑलरेडी इन्होंने नया 5G modem यहाँ पे टीज कर दिया है, जिसकी स्पेशलिटी की मार्केट में सबसे पावरफुल है और ऊपर से ये बैटरी भी यहाँ पर कम लेगा, यानी कि 5G technology को लेकर भी काफी ज्यादा एडवांस है। और इवन 5G advance जिस कहा जा रहा है उसे भी ये लोग यहाँ पे इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। तो ये कुछ अच्छी चीजें Qualcomm Snapdragon के चिपसेट के बारे में। लेकिन कुछ ऐसी बात है कि लोग समझते नहीं है कि ये चिपसेट आपको सिर्फ mobile फोन तक लिमिट नहीं है। ऑब्वियसली आपने tablets के अंदर में देखा है, इसके साथ ही laptops के अंदर तो अभी आना भी शुरू हो गया है और मेरे को लगता है कि ये सिर्फ एक शुरुआत है। इसके साथ ये लोग ऑलरेडी अवेलेबल है अपने वेरेबल डिवाइसेस के साथ, जिसके अंदर दो बड़ी कैटेगरी आती है, एक आती है वॉच और एक आती है आपके स्मार्ट ग्लासेस। जैसे कि कई लोगों को नहीं मालूम, लेकिन रेबैन का जो स्मार्ट ग्लासेस होता है उसके अंदर भी Qualcomm Snapdragon का चिप है और यहाँ तक कि जो आपकी स्मार्ट वॉचेस आती है उनके अंदर भी आपको Snapdragon का प्रोसेसर देखने को मिलता है। इवन वेयर ओएस के साथ भी कंपैटिबल है। Qualcomm है ना सैमसंग की भी मदद कर रहा है और गूगल की भी मदद कर रहा है, ताकि लोग एप्पल के विजन प्रो से लड़ सके। और Snapdragon XR2 platform को इंट्रोड्यूस किया गया है, जो शायद आपको प्रोजेक्ट मुहान कह रहे हैं, सैमसंग का वहां देखने को मिलेगा और जो AR और XR devices होंगे वहां पर भी। इसके साथ ही इनकी चिप्स को मैंने यहाँ पे वाईफाई के अंदर भी देखा है और तो और देखा जाए तो automotive सेक्टर के अंदर भी बहुत अच्छे तरीके से। इवन बात करें तो एथर की जो रिस्टा आती है उसके अंदर भी Qualcomm Snapdragon का प्रोसेसर लगा हुआ है। रॉयल एनफील्ड के साथ इन्होंने काम किया, उनकी फ्लाइंग फ्ली जो इलेक्ट्रिक बाइक आती है उसके अंदर भी Snapdragon प्रोसेसर को बिल्ड किया जा रहा है। बात कर तो महिंद्रा जैसी कंपनी ने अपनी जो BE6 car निकाली थी ना, उसके अंदर भी Qualcomm Snapdragon का चिपसेट लगा हुआ है। और यहाँ तक कि BMW, Ford और मर्सिडीज, वहां पर भी आपको Qualcomm Snapdragon देखने को मिलता है। यानी कि Snapdragon प्रोसेसर ना सिर्फ mobile तक लिमिटेड नहीं रह गया है, इसका जो एक्सपेंशन होता है वो काफी तेजी से हो गया। हालांकि प्राइमरी जो गोल रहता है Qualcomm Snapdragon का वो mobile फोन पर ही लिमिटेड रहता है। वो सिर्फ इसलिए क्योंकि mobile फोन एक ऐसा कम्युनिकेशन डिवाइस है जिसे आप हमेशा कैरी करते हैं और Qualcomm हमेशा से कम्युनिकेशन की टेक्नोलॉजी रही है। लेकिन इन्होंने अपने प्रोसेसर के अंदर कुछ एडवांसमेंट करे रिसेंटली। सबसे पहले तो एआई वाली कैपेबिलिटीज को बेटर करना, ऑन डिवाइस एआई Snapdragon के प्रोसेसर में बहुत अच्छे तरीके से की जा सकती है, जिसके अंदर Images को जनरेट किया जा सकता है। कई सारे एआई वाले टास्क को आप डिवाइस के अंदर ही परफॉर्म कर सकते हैं। लैपटॉप के अंदर विंडोज को पायलट प्लस भी यहाँ पर चलता है और यहाँ पे गूगल की एआई और दूसरी कंपनीज की जो आई वो mobile फोन पर भी चलती है। इसके साथ ही आईएसपी के साथ भी काम किया इमेज सिग्नल प्रोसेसर्स के अंदर, जिसके अंदर ये लोग इमेज की क्वालिटी काफी ज्यादा इनहेंस कर सकते हैं, क्योंकि आईएसपी इज कैपेबल है कि अगर अच्छे सेंसर के साथ इसे पेयर किया जाए और एल्गोरिथम्स अगर सारी सही है तो Images का बेटर आउटपुट देखने को मिल सकता है। इवन यहाँ पे आप हाई क्वालिटी वीडियो रिकॉर्डिंग भी यूज कर सकते हैं। और हाँ, एक अच्छे चिपसेट के साथ बात यह रहती है कि आपको बेटर आईएसपी मिलते हैं और इसीलिए कई बार जो महंगे एक्सपेंसिव फोन होते हैं ना, सिमिलर सेंसर होने के बावजूद भी आपको बेटर फोटोग्राफ यहाँ पे निकाल कर दे देते हैं। इसके साथ ही यहाँ पे वाईफाई की चिप्स के अंदर भी काम है और वाईफाई सेवन जैसी टेक्नोलॉजीज भी mobile phones के अंदर बिल्ट इन होकर आ रही है। तो ये कई सारी चीजें आपको एडवांसमेंट देखने को मिलते हैं। और इसके साथ ही उन्होंने देखा जाए तो बजट वाले मार्केट को टैकल करने के लिए last year Snapdragon 4s Gen 2 को भी अनाउंस किया था, जो आपको पोको और Xiaomi के फोन में देखने को मिला, जिसका मेन मोटिव ये था 9000 से कम आपको एक अफोर्डेबल 5G phone दिया जाए, लेकिन वहां पे कॉस्ट कटिंग ना की जाए।
एक हाई क्वालिटी का 5G device देखा जाए तो ये भी एक काफी सही चीज थी जो Qualcomm Snapdragon ने यहाँ पर परफॉर्म करी थी। इसके साथ देखा जाए तो Snapdragon वाले प्रोसेसर मार्केट में काफी अच्छा परफॉर्म करते हैं और मार्केट में देखा जाए तो प्रीमियम सेगमेंट में Snapdragon वाली चीज बहुत अच्छे तरीके से परफॉर्म कर रही है। और आने वाला जमाना देखना है कि ये लोग किस तरीके से अपने नए प्रोडक्ट्स और नई चीजों को यहाँ पे इंट्रोड्यूस करते हैं। इसके साथ एक बात ये कि यहाँ पे ये लोग कई सारे स्मार्टफोन मैन्युफैक्चरर के साथ भी काम करते हैं, जहाँ पे उनको गाइड भी करते हैं कि किस तरीके से mobile फोन को डेवलप किया जाए और उसको यहाँ पे मार्केट किया जाए ताकि सही तरीके से लोगों तक पहुंचाया जा सके। और वही बात करूं अगर मैं gaming की, तो gaming के अंदर भी आपने Snapdragon एलीट gaming के बारे में सुना होगा कि gaming के अंदर एलीट gaming जब आती है तो आपको बेटर performance मिलती है। इसके पीछे का एक रीजन मैं आपको समझाता हूँ कि काम कैसे करता है कि ये लोग गेम डेवलपर के साथ साथ जो गेम इंजन बनाने वाली कंपनी है ना उसके साथ भी, जैसे कि अनरियल इंजन हो गया, आपका यूनिटी हो गया, इन सब के साथ काम करते हैं ताकि उन gaming इंजन के ऊपर कोई गेम बने तो ऑटोमेटिकली कंपैटिबल हो Snapdragon प्रोसेसर के साथ। और इसीलिए हमने देखा है जब आप प्रीमियम या फ्लैगशिप कैटेगरी में जाते हैं तो Snapdragon वाले प्रोसेसर बहुत ही ज्यादा अच्छा यहाँ पे परफॉर्म करते हैं। और देख के अच्छा लगा कि ऑलराउंडर mobile फोन की डेवलपमेंट में तो काम है, और इवन जो नेक्स्ट इवोल्यूशन जो रहता है, जो आपको टेक्नोलॉजी में नई चीजें देखने को मिलती है, ये आपको Qualcomm Snapdragon की तरफ से देखने को मिल रही है। लेकिन सिर्फ कहानी यहाँ तक खत्म नहीं हो रही, फ्यूचर में जो टेक्नोलॉजीज आएंगी, चाहे वो एआई ले ले या सिक्स जी ले ले, उसके लोग ऑलरेडी यहाँ पर तैयार है, या फिर फ्यूचर अगर एक्सआर डिवाइसेस का हो, आपके ग्लासेस का हो, वहां पर भी, और यहाँ तक कि अगर आप इलेक्ट्रिक टू व्हीलर खरीद रहे हो तो मोस्ट चांसेस है कि उसके अंदर भी Snapdragon हो, और फोर व्हीलर में अगर आप जा रहे हैं तो Qualcomm Snapdragon का यहाँ पे चेसी आता है, जिस कारण से ये लोग यहाँ पे आपको असिस्टेड ड्राइविंग कैपेबिलिटीज भी प्रोवाइड करेंगे। तो हाँ यार, चीजें काफी ज्यादा तेजी से ऑर्गेनाइज कर रहे हैं और देख के ऐसा लगा कि Snapdragon हाँ यहाँ पे काफी सही काम कर रहे हो, कई सारे लोगों को इसके बारे में पता नहीं रहता और इसलिए मैं कहता हूँ काफी सही प्रोसेसर बना रही है। और हाँ, अगर मैं बेंचमार्किंग वगैरह के भी बारे में बात करूँ तो हाँ एट एलीट आज के समय में भी यहाँ पे टॉप पे बैठा है, उसके बाद फिर मीडियाटेक का नंबर आता है और फिर कहीं जाके आपकी एप्पल का नंबर आता है। और आप बात, बात मान के रखिए कि टेक्नोलॉजी के मामले में Qualcomm Snapdragon बहुत ज्यादा आगे निकल रहे हैं, क्योंकि इनके प्रोसेसर के अंदर आपको ऑलराउंडर चीजें देखने को मिलती है। ऐसा नहीं कि सिर्फ performance ज्यादा है या 5G ज्यादा है, सारी चीजें ओवरऑल आपको टॉप नॉच देखने को मिलती है। ये चीज देखा तो बाकी लोगों में थोड़ा सा मिसिंग है। इवन एप्पल का एग्जाम्पल ले ले, एप्पल आज भी देखा जाए तो अपने फ्लैगशिप प्रो मैक्स वाले मॉडल के अंदर भी इन्हीं का ही 5G modem use करता है, लेकिन उससे बेटर 5G technologies और 5G modem ये, ये लोग Android के अंदर प्रोवाइड करते हैं। और जो आने वाले फ्यूचर में Android phones होंगे वो ऑलरेडी 5G और बाकी चीजों के अंदर इससे भी ज्यादा यहाँ पे सुपीरियर रहेंगे। तो यार ये काफी सारी चीजें यहाँ पे चल रही थी और देख के ऐसा लगा कि काफी इंटरेस्टिंग चीजें हैं और इस हिसाब से Snapdragon वाले प्रोसेसर मार्केट में काफी ज्यादा बेस्ट हो जाते हैं। बाय the way, आप लोग की यहाँ पे प्रेफरेंस यहाँ पर क्या रहेगी, Qualcomm Snapdragon, MediaTek या इंटेल या एएमडी या फिर हो गई आपकी यूनिसोक या फिर एप्पल का ए सीरीज ही क्यों ना ले ले। आपका जो ओपिनियन नीचे कमेंट बताना ना भूलना। वीडियो पसंद है तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं आपसे मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.